नमस्कार दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप सभी लोग अच्छे होंगे और लाइफ में कुछ बेहतर कर रहे होंगे। मेरा नाम है वीरेंद्र कुमार और रग रग में है एक्सेल। साथियों, text function की इस सीरीज में आज हम सीखेंगे SEARCH function. find function की पूरी जानकारी इससे पहले वाले वीडियो में हम दे चुके हैं, जो कि चैनल पर मौजूद है। find function क्या है, किस तरह काम करता है और इसका यूज क्या है, अगर आपने ये वीडियो अभी तक नहीं देखा है तो आप चैनल पर जाकर इसका डिटेल्ड वीडियो देख सकते हैं और सीख सकते हैं। लेकिन अभी फ़िलहाल हम बात कर रहे हैं SEARCH function की, तो आइए बिना कोई टाइम स्पेंड किए स्टार्ट करते हैं SEARCH function. तो आइए देखते हैं। अगेन वही चार चीज़ें, SEARCH function का description. Search function return the location of one string inside another. Unlike find function, search function allows wild card and is not case sensitive. ये फंक्शन केस सेंसिटिव बिल्कुल भी नहीं है, इसमें वाइल्ड कार्ड का यूज कर सकते हैं। इसको एग्जाम्पल से ही समझेंगे तो बेहतर तरीके से हम इसको समझ पाएंगे। इसका सिंटैक्स उससे पहले जान लेते हैं। सिंटैक्स के अंदर फाइंड और सर्च दोनों के सिंटैक्स सेम हैं। दोनों के अंदर तीन पैरामीटर हैं, find text, within text, start number. ये फाइंड के अंदर भी था और सर्च के अंदर भी है। फाइंड का मतलब वो टेक्स्ट जिसको मुझे फाइंड करना है, विद इन टेक्स्ट जिस टेक्स्ट के अंदर फाइंड करना है, स्टार्ट नंबर कहाँ से स्टार्ट करना है फाइंड करना, बाय डिफॉल्ट नंबर वन यानी स्टार्टिंग से ही फाइंड करता है। SEARCH function केस सेंसिटिव बिल्कुल भी नहीं है। SEARCH function वाइल्ड का सपोर्ट करता है, ये हम ऊपर बता चुके हैं। यहाँ पे एग्जांपल लेते हैं। ये कंप्यूटर है, कंप्यूटर में एम लेटर को मुझे फाइंड करना है कि इसकी पोजीशन क्या है, यानी कंप्यूटर वर्ड के अंदर ये एम किस नंबर पे बैठा हुआ है, ये लोकेशन बताता है in terms of a numeric value. किस तरह से करेंगे सर्च, किसको सर्च करना है, इस एम को सर्च करना है, किस में करना है, इस कंप्यूटर के अंदर करना है। स्टार्ट नंबर अभी बात करेंगे थोड़ी देर में। एंटर करेंगे तो ये पता चला कि एम कंप्यूटर वर्ड के अंदर तीसरी पोजीशन पे बैठा हुआ है, यानी थर्ड नंबर पे है। इसी फॉर्मूला को आगे कॉपी करेंगे तो माई एक्सेल में एक्सेल फोर्थ पोजीशन पे, यानी एम वाई स्पेस और उसके बाद ई जो है वो फोर्थ पोजीशन पे है। इसी फॉर्मूला को नीचे तक कॉपी कर देंगे तो अब आपने देखा फ्रेंड फोर्टीन्थ पोजीशन पे है। यहाँ पे केवल वैल्यू एरर उस केस में आई है जब मैंने ऐसा वर्ड ढूंढ रहा हूँ जो इसमें है ही नहीं, यानी ताजमहल इज इन आगरा, मैं बात कर रहा हूँ दिल्ली की, Delhi is not in this sentence, तो यहाँ पे देगा मुझे वैल्यू एरर। इसके बाद हम नीचे आते हैं, केस सेंसिटिविटी की बात करेंगे, यानी कि मुझे ई लेटर को इस हेलो वर्ड के अंदर ढूंढना है, कौन सी पोजीशन पे है। SEARCH function यूज करेंगे, सर्च फाइंड टेक्स्ट मतलब ई इसको करेंगे, विद इन टेक्स्ट यानी इसके अंदर फाइंड करेंगे, ब्रैकेट क्लोज करेंगे, पता चला कि ई जो लेटर है वो सेकंड पोजीशन पे है। अब मैं ई कैप्स में इसमें सर्च करूंगा, जबकि यहाँ पे है स्मॉल में, मैं बात करूंगा कैप्स में, क्या ये ढूंढेगा? हाँ ढूंढा, दो नंबर पे मिला इसको। तो इसका मतलब ये हुआ कि केस सेंसिटिव ये फंक्शन नहीं है, यानी कि जिस तरह का भी लेटर हो, अपर में हो लोअर में हो, किसी भी तरह से वो सर्च करेगा अगर वो टेक्स्ट उसके अंदर है। इसी तरह से इस फॉर्मूला को जब नीचे तक कॉपी करेंगे तो सभी को ढूंढेगा। इसके बाद आते हैं नीचे, यहाँ पे हम बात करेंगे वाइल्ड कार्ड। वाइल्ड कार्ड की हमने पिछले वीडियो में जिक्र किया था। तो यहाँ पे मुझे इस सेंटेंस में you have a black colour mobile, इसमें मुझे ब्लैक मोबाइल ढूंढना है, क्या ये मिलेगा मुझे? देखते हैं एक बार, सर्च लगाएंगे और इसको ढूंढेंगे। किस में ढूंढेंगे? इसमें ढूंढेंगे। ब्रैकेट क्लोज करेंगे, नहीं मिला बिकॉज ब्लैक मोबाइल कोई एक जगह लिखा हुआ वर्ड नहीं है, बीच में क्या फंसा हुआ है? कलर। तो इस पोजीशन में मुझे वाइल्ड कार्ड यूज करना होगा। अब यहाँ पे यही ध्यान से समझना है पूरी तवज्जो के साथ, किस तरह से सर्च, इसको दो तरीके से किया जा सकता है। एक तो मैं इस वर्ड को पूरे को फॉर्मूले के अंदर लिखूं, या फिर मैं यहाँ पे लगाऊंगा क्या, स्टार। स्टार का मतलब ये जो स्टार होता है यही है वाइल्ड कार्ड। यहाँ पे तीन तरह के वाइल्ड कार्ड होते हैं एक्सेल में। एक होता है स्टार, स्टार का मतलब होता है एनी टेक्स्ट। एक होता है question mark, question mark indicate करता है single character, any single character. अगर मैं यहाँ पे दो क्वेश्चन मार्क लगाता हूँ इसका मतलब टू एनी करेक्टर। इसके बाद एक होता है, इसको बोलते हैं टिल्डे। ये उस जगह यूज होता है जहाँ पे ये पहले से ही मौजूद हैं, तो इसको उस समय यूज किया जाएगा जब ये star comma question mark are already in the text, ये उस टाइम पे यूज होगा। तीन तरह के वाइल्ड कार्ड होते हैं, मोस्टली हम ये वाले यूज करते हैं। तो अब मैंने क्या किया है, स्टार का मतलब एनी टेक्स्ट, यानी कि ब्लैक और मोबाइल के बीच में कोई भी टेक्स्ट हो उसको फाइंड करो। तो क्या करेंगे इस, इस बार सर्च, किसको सर्च करेंगे? इसको सर्च करेंगे। किसमें करेंगे? इसमें सर्च करेंगे, यानी इस सेंटेंस के अंदर ब्रैकेट क्लोज करेंगे तो इसको मिल गया ये ब्लैक, यानी कि ये यहाँ पे ट्वेल्थ पोजीशन पे मिल गया। अब इसने कलर को इग्नोर किया है क्योंकि उसने देखा कि बीच में वाइल्ड कार्ड फंसा हुआ है जिसने इस गैप को ब्रिज किया है, यानी कि इस कलर को इग्नोर किया है। इसी तरह से अगर मैं यहाँ पे जाता हूँ तो ये मुझे ब्लू लैपटॉप नहीं देगा, बिकॉज ब्लू लैपटॉप नाम का कोई इसमें वर्ड है नहीं, क्योंकि ब्लू और लैपटॉप के बीच में कलर और स्मॉल दो वर्ड और फंसे हुए हैं। मुझे क्या करना है, यहाँ पे ब्लू के बीच में स्टार लगाना है। जैसे स्टार लगाऊंगा अगेन ये मुझे इसकी ट्वेल्थ पोजीशन देगा। इसी तरह से अगर मैं यहाँ पे करता हूँ वाइट कैमरा, तो आप समझ गए होंगे कि वाइट और कैमरा के बीच में स्टार लगाना हो जाएगा लाजमी, तभी ये पोजीशन देगा। इसी तरह से मुझे यहाँ पे पता करना है फंक्शन 2019 और यहाँ पे फंक्शन 2016 क्या ढूंढेगा? मैं जितने मर्जी स्टार लगा लूँ ये इसको नहीं ढूंढेगा, क्योंकि ये वर्ड स्टार लगाने के बाद भी मिलेगा नहीं, बिकॉज यहाँ पे है 2016 और यहाँ पे 2019, ये नीचे वाले में ढूंढेगा। यानी कि अगर मैं इसी को ऐसे लिख देता हूँ तब ये मुझे इसमें सर्च करके बताएगा कि ये वाला जो फंक्शन जो स्टार्ट हो रहा है ये यहाँ से स्टार्ट होता है नाइन्थ पोजीशन से। इस तरह से आप समझ गए होंगे स्टार को किस तरह से यूज किया जाता है। अब हम बात करेंगे किसकी, क्वेश्चन मार्क की। मुझे यहाँ पे क्वेश्चन मार्क यानी कि मैं अगर यहाँ पे इस तरह से कोई वर्ड ढूंढना चाहता हूँ, मुझे कैट को ढूंढना है, तो कैट को मैं आ, क्या है कि इस तरह से ढूंढना चाहता हूँ कि स्टार लगाऊंगा और ए टी करूँगा यहाँ पे, यानी कि इसका मतलब हुआ कि पहला लेटर कुछ भी हो और बाद में हो ए टी, तो वो मुझे सर्च करो। तो कैसे सर्च करेगा, ये इसको सर्च करना है, किसमें, इसमें सर्च करना है। तो कैट मुझे नाइन्थ पोजीशन पे मिल गया है। तो इसका मतलब सिंगल करेक्टर कुछ भी हो बट बाद में एटी हो तो इसने मुझे ढूंढेगा, ठीक है। इसी तरह से अगर मैं यहाँ पे ढूंढना चाहता हूँ, डबल क्वेश्चन मार्क लगाता हूँ और ए सी के ढूंढना चाहता हूँ मेरे को, यानी कि मुझे ब्लैक ढूंढना है, तो वो फॉर्मूला उसने ऑलरेडी ले लिया है। तो ब्लैक मुझे मिल गया कहाँ पे, नाइन्थ पोजीशन पे, नाइनटीन्थ पोजीशन पे यहाँ पे। अब मैं बात करूंगा इसकी जो थर्ड वाइल्ड कार्ड टिल्डे इसको बोलते हैं। तो मान लीजिए मुझे यहाँ पे पहले से ही फंक्शन में स्टार लगा हुआ है, मैंने बोला था जहाँ ये वहाँ काम करेगा जहाँ पे पहले से ये दोनों वाइल्ड कार्ड अवेलेबल होंगे, यानी कि अब ये यहाँ पे वाइल्ड कार्ड का काम नहीं कर रहा है, यहाँ पे एक करेक्टर का काम कर रहा है। तो मुझे यहाँ पे ढूंढना है क्या, स्टार और फंक्शन, ये ढूंढना है मुझे। तो जैसे ही मैं यहाँ पे करूँगा सर्च, इसको सर्च करूँगा किसमें, इसमें, तो ये मुझे पहली पोजीशन दे रहा है, जबकि ये तो पहली पोजीशन नहीं है, ये तो यहाँ से स्टार्ट कर दिया इसने, यानी कि इसने ये वाला वर्ड यहाँ पे नहीं ढूंढा, फिर भी मुझे ढूंढना है। तो फिर मैं इसको किस तरह से यूज़ करूँगा, सर्च, सर्च में लगाएंगे क्या, इन्वर्टेड कोट के अंदर टिल्डे करेक्टर यूज करेंगे, इन्वर्टेड कोमा क्लोज करेंगे, एंड लगाएंगे और फिर इसको जोड़ेंगे, यानी कि ये इस तरह से ढूंढेगा इसको, इससे पहले ये लगेगा, कोमा लगाएंगे, इसमें ढूंढेंगे, ब्रैकेट क्लोज करेंगे, तो ये मुझे अब मिल गया है ट्वेंटी फिफ्थ पोजीशन पे। तो इस तरह से हमने तीनों वाइल्ड कार्ड को SEARCH FUNCTION में किस तरह से यूज करते हैं वो हम सीख चुके हैं। इसके बाद आता है यहाँ पे क्या, स्टार्ट नंबर, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है, यानी कि मुझे माई कंप्यूटर के अंदर एम को फाइंड करना है, सर्च करेंगे कहाँ से, किसको सर्च करेंगे, एम को, किस में करेंगे, इसमें, तो पता चला फर्स्ट पोजीशन पे मिल गया। मुझे पता करना है कि और कोई एम है क्या इसके बाद, दूसरा एम मुझे ढूंढ के दो, यानी कि सेकंड नंबर से स्टार्ट करो। तो इस पोजीशन में मैं किस तरह से ये फॉर्मूला लगाऊंगा, सर्च करूंगा एम को, किस में सर्च करूंगा, इसमें स्टार्ट नंबर क्या होगा, सेकंड, यानी पहले नंबर पे तो एम ऑलरेडी है, अब सेकंड नंबर से स्टार्ट करो तो अब जो एम है इसमें वो सिक्स्थ पोजीशन पे है। इसी तरह से इसी फॉर्मूला को जब हम कॉपी करेंगे तो यहाँ पे मुझे ई अगर मैं फर्स्ट देता हूँ तो पहले नंबर पे मिलता है, सेकंड देता हूँ तो मुझे ई जो है वो अगेन फोर्थ पोजीशन पे है। इसी तरह से एच, अगर मैं यहाँ पे एच बोलता हूँ, पहला एच कहाँ पे मिला इसको, तो मिला सिक्स पोजीशन पे। अब मैं बोलता हूँ कि सेवन्थ के बाद दोबारा से ढूंढो तो नाइन्थ पोजीशन पे। इसी तरह से ये सभी के लिए हो जाएगा। यहाँ पे उस वर्ड को ढूंढो जिसके बाद के दो लेटर ए टी है, पहला करेक्टर कुछ भी हो। अगर मैं यहाँ पे एक देता हूँ तो वो मुझे कैट को ढूंढ के देता है कि कैट जो है नाइन्थ पोजीशन पे, लेकिन मुझे ढूंढना है रेट, तो मैं यहाँ पे नाइन के बाद अगर मैं यहाँ पे कर देता हूँ दस, तो ये मुझे रेट की पोजीशन भी देगा और बताएगा कि रेट जो है ट्वेंटी फिफ्थ पोजीशन पे है, क्योंकि मैं यहाँ पे सिंगल करेक्टर के रूप में वाइल्ड कार्ड यूज कर चुका हूँ। इस तरह से वाइल्ड कार्ड का यहाँ पे एक और यूज हमने देखा। इसके बाद हम देखते हैं इसका यूज क्या है। अब ये तो हमने एग्जाम्पल से बता दिया है कि किस तरह से इसको समझा जा सकता है, लेकिन इसको कैसे यूज करेंगे, मैं इसके दो एग्जाम्पल लूँगा। find function में जब हम इस एग्जाम्पल को लेके आए थे तो वहाँ पे H D F C case sensitive था, यानी कि एच डी एफ सी में अगर मैं स्मॉल में एच डी एफ सी वहाँ पे लिख रहा था एच डी एफ सी, तब तो मुझे ढूंढ रहा था, लेकिन जैसे ही मैं वहाँ पे करता था कैप्स में तो वो मुझे ढूंढ नहीं रहा था। लेकिन यहाँ पे वो वाले बैरियर्स हट जाएंगे। और किस तरह से काम करेगा, सर्च, सर्च किसको करेंगे, इसको एफ फोर करेंगे, इसको कोमा किसमें सर्च करना है मुझे, इसमें सर्च करना है। जैसे ही ब्रैकेट क्लोज करेंगे तो ये पता चला एटीन्थ पोजीशन पे है यहाँ पे एच डी एफ सी। जबकि अब आप देख रहे होंगे यहाँ पे मैं H D F C upper case में सर्च कर रहा हूँ और यहाँ पे H D F C lower case में, तब भी ये मुझे इसकी पोजीशन बता रहा है। इसी फॉर्मूला को नीचे कॉपी कर देंगे तो ये सभी के लिए एप्लीकेबल हो जाएगा। वैल्यू एरर का मतलब है कि यहाँ पे एच डी एफ सी नाम का कोई वर्ड है नहीं। इसी तरह से यहाँ पे मैं एच डी एफ सी की जगह पे मैं आई सी आई सी आई भी ढूंढ सकता हूँ, तो जहाँ जहाँ पे भी आई सी आई सी से पेमेंट ट्रांजैक्शन हुई है उन सभी को ये मार्क करेगा। इसको और बेहतर तरीके से अगर मुझे करना हो, यानी पेमेंट फाउंड और पेमेंट नॉट फाउंड, इस तरह से मुझे अगर इसको यहाँ पे मार्क करना है तो मैं यहाँ पे करूँगा if function. तो if function कैसे यूज़ करते हैं, यहाँ पे इफ़ की अगर जानकारी है तो आप इसको सीखें, अदरवाइज हम इफ़ की एक बहुत बड़ी सीरीज लेकर के आने वाले हैं जिसमें पूरी डिटेल में बताएंगे। इफ़ इज नंबर, जहाँ पे हम पूरी डिटेल में बताएंगे if function क्या होता है। इज नंबर, इज नंबर यानी कि जहाँ पे भी नंबर मिल जाएगा तो ब्रैकेट क्लोज करेंगे तो उस केस में क्या देगा मेरे को, payment found else PMT not found, और ब्रैकेट क्लोज करेंगे और इसी फॉर्मूला को जब नीचे कॉपी कर देंगे तो पता चलेगा कि जहाँ जहाँ पे भी आईसीआईसीआई क्रेडिट कार्ड से पेमेंट हुई है वहाँ पे लिखा है इसने पेमेंट फाउंड और बाकी जगह पे नॉट फाउंड. और इसी तरह से यहाँ पे एच डी एफ सी लिख दोगे, किसी भी रूप में लिख दोगे एच डी एफ सी, तो ये एच डी एफ सी की भी कहानी हमको देगा निकाल करके कि कहाँ कहाँ पे एच डी एफ सी पे से ट्रांजैक्शन हुई है। एक और यूज़ देखते हैं इसमें। यहाँ पे मैं क्या कहना चाहता हूँ कि यहाँ पे करेंसी आई एन आर हो सकती है, यू एस डी हो सकती है और यूरो करेंसी हो सकती है। जो मैं करना चाह रहा हूँ यह है कि जब भी मैं यहाँ पे आई एन आर सेलेक्ट करूँ तो सभी वो फिगर यहाँ पे हाईलाइट हो जानी चाहिए जो आई एन आर में है, और अगर मैं यहाँ पे यू एस डी सेलेक्ट करूँ तो सारी यू एस डी करेंसी वाली फिगर हाईलाइट हो जानी चाहिए। तो किस तरह से करेंगे, इसको सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे होम के अंदर होता है कंडीशन फॉर्मेटिंग, कंडीशन फॉर्मेटिंग के अंदर आता है न्यू रूल, न्यू रूल के अंदर लास्ट ऑप्शन चूज करेंगे, इसमें फॉर्मूला लगता है और ये फॉर्मूला किस तरह से लगेगा, यहाँ पे लगेगा equal to search, S E A R S C S search, search bracket open करेंगे। किसको सर्च करना है, ये सिंटैक्स हमको याद हो जाने चाहिए। किसको ओपन सर्च करना है, इसको सर्च करना है, इसको एफ फोर करेंगे यानी लॉक रहेगा ये सेल सभी के लिए, कांस्टेंट है ये। और इसको किस में सर्च करेंगे, इसको इसमें सर्च करेंगे, यानी यहाँ से सर्च करना शुरू करेंगे। जहाँ पे भी ये यूएसडी वर्ड मैच हो जाएगा तो उस केस में आप क्या फॉर्मेट देना चाहोगे। एक तो मैं उस पूरी लाइन को बोल्ड करना चाहूँगा, दूसरा उस पूरी लाइन का ये वाला कलर करना चाहूँगा, ओके करूँगा, ओके करूँगा और ये एप्लीकेबल हो जाएगा। तो अब जहाँ जहाँ पे भी यूएसडी में ट्रांजैक्शन हुई है सभी लाइनें हाईलाइट हो चुकी हैं और उसके बाद जैसे यूरो करोगे तो यूरो की लाइनें हाईलाइट हो चुकी हैं। और इसी तरह से अगर आप यहाँ पे आईएनआर करोगे तो आईएनआर की सभी लाइनें हाईलाइट हो चुकी हैं, यानी आईएनआर में जितनी जितनी जो जो पेमेंट हुई है, जो जो ट्रांजैक्शन हुई हैं वो सभी हाईलाइट हो चुकी हैं। तो आपने देखा कि ये SEARch function कितना इंपॉर्टेंट हो सकता है। ये जो SEARch function की जो मैंने एग्जांपल लिए है बहुत छोटे और बहुत कम लिए हैं, इसका वाइड यूज आगे होने वाला है और इसकी भूमिका हम बना चुके हैं। अब जब हम आगे इसको यूज करेंगे तो आपको कोई प्रॉब्लम आने वाली है नहीं। इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूँ बहुत जल्दी एक अगले वीडियो में। तब तक के लिए be happy, thank you so much.